हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
मैं सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान करता हूं। अच्छा मैं मैं माँ के हुक्म पर आपकी मोहब्बत अब मैं सियासत में भी आता हूं और एमक्यूएम पाकिस्तान की दोबारा मेंबरशिप भी लेता हूं।
एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन साहब की थी, है और रहेगी।
औकात नहीं है आंख से आंख मिलाने की, देखो कह रहा है नादान नाम मिटाने की। पाकिस्तान जिंदाबाद, एमक्यूएम पाकिस्तान जिंदाबाद।
एमक्यूएम बदनाम तरीन नाम और मुहाजिर एक बदनामी का बायस बन गया है। ये दोनों खत्म होने चाहिए।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं Rubaroo इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने तो आज कह दिया कि एमक्यूएम वाले महाजर और अपना नाम तब्दील करें। मुस्तफ़ा कमाल भी यही कहते हैं, वो एमक्यूएम को दफन करना चाहते हैं, जबकि एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार ने अब से थोड़ी देर पहले अपने ट्विटर पैगाम में एमक्यूएम जिंदाबाद का नारा लगाया। साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने आज चार जमाती इत्तेहाद बनाकर एक सफ़र का आगाज़ कर दिया और उन्होंने कहा, जोर दिया कि तमाम फोर्सेज इकट्ठी हो जाएं सिंध में ताकि पीपल्स पार्टी को हरा सकें। ये एमक्यूएम पाकिस्तान और पाक सरजमीन पार्टी यानी डॉक्टर फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल का इत्तेहाद, इकट्ठे होना फिर अलहदा होना, ये शर्जील मेमन की समझ में नहीं आया और ये कोट अनकोट ड्रामा नुसरत सहर अब्बासी को भी समझ नहीं आया। ये हमारे मौज़ूआत हैं। मेहमानों का मैं तारुफ़ करा देता हूँ। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब, नून लीग से, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं हमारे दोस्त शाही सैयद साहब, सेनेटर साहब, अवामी नेशनल पार्टी सिंध के बल्कि आप हेड हैं, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है पीटीआई के मरकज़ी रहनुमा और साउथ पंजाब के सदर इसहाक खान खाकवानी साहब ने, जबकि कराची से बड़ी तगो दो के बाद कम्युनिकेशन लिंक ना होने की वजह से उनकी मेहरबानी उन्होंने हमें ज्वाइन किया सेनेटर सईद गनी साहब। और टेलीफोन आज मोबाइल है नहीं तो वो लैंडलाइन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सईद गनी साहब, आपसे ही प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ।
फारूक सत्तार साहब जो भी कहें, लेकिन एम के एम पाकिस्तान के हवाले से इंप्रेशन यहाँ इस्लामाबाद में वही है कि जो अल्ताफ़ हुसैन किया करते थे, रूठ गए फिर मान गए, पुरज़ोर इसरार आया किसी के हुक्म पे मान गए, ये आपको वही लग रहा है।
मैंने तो पराचा साहब जब कल रात उन्होंने ये कहा था तो मुझसे गलती हो गई, मैंने कहा ये कल तक जो है अपना इरादा बदल देंगे, लेकिन तारीख़ तो ज़रूर बदली, लेकिन उन्होंने मेरा ख़्याल है कि चंद लम्हों में या चंद मिनटों में अपना फ़ैसला बदला और वो वापस आ गए। तो हमें तो कोई इस पर शुबा नहीं था और बिल्कुल यकीन था कि ये फ़ैसला वो अपना बदल देंगे।
ये फरमाइए, फारूक सत्तार साहब एम के एम पाकिस्तान के सरबराह बने, कल रात उन्होंने मिन्नतें करवाई किससे? पूरी उनकी लीडरशिप खड़ी थी एम के एम पाकिस्तान की, पूरी राब्ता कमेटी वहाँ पर मौजूद थी, और जिस तरह से वो वापस आए, आप कराची में बैठे हैं, कराची की पल्स को आप समझते हैं, फारूक सत्तार साहब मजबूत हुए हैं रात के इस एपिसोड के बाद। इसी नुक्ते पर रह गए शाही सही साहब, चूंकि आप भी स्टेक होल्डर हैं, वहाँ कराची में रहते हैं, कराची की पॉलिटिक्स को देखते हैं, डॉक्टर फारूक सत्तार मजबूत हुए या कमज़ोर हुए? आपने सेनेटर सईद गनी साहब की बात सुन ली है गौर से।
सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, देखने सुनने वाले को सलाम देता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि एम क्यू एम, अल्ताफ़ और पाकिस्तान दोनों एक थे, एक है और एक रहेंगे। ये बात मैं नहीं कहता हूँ, ये कर रहा है मुस्तफ़ा कमाल।
ये मुस्तफ़ा कमाल कह रहा है, मैं यही कहना चाह रहा था,
मैं खुद ही कह रहा हूँ, बजाय आप आप तकलीफ़ करें, आप तकलीफ़ ना करें। ये पहले और मुस्तफ़ा कमाल बिल्कुल क्लियर हो गया। मुस्तफ़ा कमाल ने कल परसों बताया जो बातें उसने की वो सच्चाई पे थी। वो अपने लोगों के लिए रोया भी है और वो अपने लोगों के बचाने की भी बात कर रहा है, लेकिन साथ साथ में वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा है कि अल्ताफ़ ने लोगों को इस्तेमाल किया। बदकिस्मती से आज दिन तक इन लोगों ने तो कंडम तो किया अल्ताफ़ की तकरीर को, लेकिन इसी तरह अभी भी भैया को वही इज़्ज़त मकाम देने के चक्कर में है। ज़ू माना लफ्ज़ ये लोग बोलते हैं जिसको हर आदमी नहीं समझता। जो फारूक सत्तार की स्टेटमेंट होता है वो ज़ू माना डबल माने होते हैं। कल भी जो नारा आखिर में लगा था कि भाई खून आएगा, रंग लाएगा, खून आएगा, इनकलाब आएगा, उसे मतलब खून रंग लाएगा नहीं, सुबह बनेगा। तो इसका मतलब है कि ये वही सोच, वही फ़िक्र जो इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करने की चक्कर है, उसी की कड़ी पे ये लोग लगे हुए, अभी भी ये लोग उसी पे हैं, अभी इनके ग्रुप है। अभी कल परसों इन्होंने क्यों किया वो मजबूरी, उसने एक लेटर लिखा हुआ है, उस लेटर को पढ़ने के बाद सही पता चलेगा कि उसने बोला कि मैंने लेटर लिखा है और उस लेटर में उसके शिकाराज में भी रखा है, लेकिन बता दिया, इशारा दिया उन लोगों को भाई लेटर में मैंने ये चीज़ें लिखी है।
बताया नहीं। इसी नुक्ते पर रहिए बैरिस्टर साहब, आप भी सेनेटर हैं, वो भी सेनेटर हैं। सेनेटर सईद गनी साहब ने कहा कि वो बदमाशी से वोट लेते रहे हैं।
यस।
सेनेटर शाही सैयद साहब कह रहे हैं कि ये जो है वो डिस्टेबलाइज करते हैं। लेकिन आज वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक ने टेलीफोन किया, उन्होंने डॉक्टर फारूक सत्तार से अश्योर किया, उनको यकीन दहानी करवाई कि आपकी जायज़ शिकायत का अजाला किया जाएगा। वो कुछ और बात कर रहे हैं, आपकी पार्टी जो गवर्नमेंट में है और बात कर रही है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया प्राज साहब, हम कोई और बात नहीं कर रहे, हम ये कह रहे हैं कि हमें कराची का अमन अजीज़ है, उसके लिए हमने सब ने मिलकर बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। आपने देखा होगा कि जब हमारी हुकूमत आई 2013 में तो कराची के क्या हालात थे। मैं सिर्फ ये क्रेडिट अपने लिए नहीं ले जाता, ये जो बाकी सियासी जमातें हैं उन्होंने भी साथ दिया, वहाँ की प्रोविंशियल हुकूमत ने भी साथ दिया और कराची में आज बहुत अमन है। हम समझते हैं कि अमन को हर सूरत बरकरार रखना चाहिए। बाकी एम क्यू एम के और इनके साथियों के अपने अंदरूनी जो इख्तलाफात हैं, ना तो मैं उस पर तबसरा करना चाहूँगा, ना मैं उससे मुझे कोई गर्ज़ है। मुझे ये गर्ज़ है कि अगर वो लोग उनको मुंतखब करते हैं, लोकल पीपल्स पार्टी को मुंतखब करते हैं, लोकल ए एन पी को मुंतखब करते हैं, हमें वोट देते हैं या तहरीक इंसाफ को देते हैं, इलेक्शन आज़ादाना होना चाहिए, वहाँ धांस और धांधली नहीं होनी चाहिए, कोई कत्ल आम नहीं होनी चाहिए, अमन व अमान होना चाहिए। और अगर कोई किसी भी जमात के, वो भी एक जमात है, उनके अगर कोई जायज़ ऐसी शिकायत है जो हमसे है कि वो फेडरल या फेडरल गवर्नमेंट से चाहती है कि हमारी शिकायत तो हल होनी चाहिए, कोई अगर
नहीं, खत लिखा है ना, उसी जिस खत कर रहे हैं, ज़ाहिर है खत में डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा था कि जो हमारे ग्रीवेंसेस हैं, जो हमारी शिकायत हैं, जो हमारे मसाइल हैं, वो हमने भेजे हैं।
देखें उनके ग्रीवेंसेस का कोई बाज़ दफ़ा पता नहीं चलता, क्योंकि जब पिछले दिनों में वो आ गए थे क्लोज,
नहीं, बात दफ़ा क्या वो कहते हैं डेढ़ करोड़ कराची की आबादी गायब कर, लापता कर दी गई, लापता का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं वो।
मैं मैंने सेनेट में सेंसस के ऊपर स्पीच की है, मैं वो अपने अल्फाज दोहरा देता हूँ जो मैंने सेनेट में कहे। मैं कहूँ कि कराची में आबादी अगर कोई काम करता तो किसी को तो कोई फ़ायदा होता। अगर ये काम किसने किया है और क्यों किया, कोई कोई अगर कोई करता है प्राचा साहब तो बगैर किसी कोई उसका पीछे कोई जहन होता है कि मैं इससे ये फ़ायदा उठाऊंगा। मैंने कहा कि अगर कोई आबादी के ऊपर अगर किसी को अवेला करना चाहिए, किसी को ऑब्जेक्शन होना चाहिए तो वो पंजाब को होना चाहिए, क्योंकि उनकी आबादी कम है उसकी सीटें। लेकिन एक बात, सिंध से लोग क्यों गए?
पंजाब
<coughs> कराची से लोगों ने बहुत ज़्यादा, जब कराची में बदअमनी आई है, जब कराची में रोज़ लाशें गिरती थी, जब कराची में भत्ताखोरी होती थी, कराची का बिजनेसमैन और लोग जहाँ जहाँ का रहने वाले थे। मैं आपके हज़ारे के आपको बताऊं, हमें बेशुमार हमारे लोग वहाँ हुआ करते थे, आज हमारे लोग वापस आए तो ये लोग वहाँ से इसलिए निकले हैं वहाँ से।
इसी नुक्ते पर रही, इसी नुक्ते इसी नुक्ते पर रहेगा। खाकवानी साहब आपकी तरफ आऊंगा। सारे।